हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel ZD Tech में। एंड आज हमारे पास दो कैमरास है, एक तरफ है Canon 200D Mark II and दूसरी तरफ है Canon M50 Mark II। आज हम दोनों ही कैमरा का comperison टेस्ट करके दिखाने वाले हैं एंड आपको बताएगा कौन सा कैमरा बेस्ट है, आपको कौन सा कैमरा लेना चाहिए। तो सबसे पहले आपको वीडियो लास्ट तक देखना होगा, बिना स्किप किए तभी आपको समझ में आएगा कौन सा कैमरा बेस्ट है। एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दो यार, काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। वीडियो लाइक करें, कमेंट करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए आज वीडियो को शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले बात करते हैं दोनों ही कैमरा के मेन डिफरेंस के बारे में, जो कि है body type. Canon M fifty mark two एक मिररलेस कैमरा है and Canon two hundred D mark two एक D S L R camera है। उसके बाद बात करते हैं दोनों ही कैमरा के लॉन्च डेट के बारे में। Canon two hundred D mark two launch था दो हज़ार उन्नीस में and Canon M fifty mark two launch था दो हज़ार बीस में। Canon M fifty mark two latest camera है comparison to Canon two hundred D mark two. And उसके बाद बात की जाए तो दोनों ही कैमरा के प्रोसेसर के बारे में, तो दोनों ही कैमरा में बिल्कुल सिमिलर देखने के लिए मिलते हैं। जैसे प्रोसेसर की भी बात की जाए तो प्रोसेसर भी दोनों ही कैमरा में सेम देखने के लिए मिलता है। दोनों ही कैमरा में डिजिट एट का प्रोसेसर देखने के लिए मिलता है। एंड उसके बाद बात करते हैं दोनों ही कैमरा के मेगापिक्सल के बारे में, तो मेगापिक्सल भी दोनों ही कैमरा में सेम देखने के लिए मिलता है। 24.1 मेगापिक्सल का सेंसर दिया गया है दोनों ही कैमरा में। उसके बाद बात करें आईएसओ रेंज की, तो आईएसओ रेंज भी सेम ही देखने के लिए मिलती है दोनों ही कैमरा में। दोनों ही कैमरा में 25,600 तक की मैक्सिमम आईएसओ रेंज देखने के लिए मिलती है एंड वन टू फोर थाउजेंड का मैक्सिमम शटर स्पीड देखने के लिए मिलती है दोनों ही कैमरा में। बात की जाए दोनों ही कैमरा के फीचर्स के बारे में, तो दोनों ही कैमरा में बिल्कुल सिमिलर फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं। आईएसओ, मेगापिक्सल एंड प्रोसेसर की बात की जाए तो दोनों ही कैमरा में सेम देखने के लिए मिलते हैं। एंड अब बात करते हैं दोनों ही कैमरा में क्या डिफरेंस देखने के लिए मिलता है, तो सबसे पहले बात करते हैं बैटरी लाइफ की। Canon M fifty mark two की बैटरी लाइफ कम होती है Canon two hundred mark two से, because Canon M fifty mark two एक मिररलेस कैमरा है। एक मिररलेस कैमरा की बैटरी लाइफ कम होती है एक D S L R camera से, क्योंकि Canon two hundred D mark two एक D S L R camera है। बैटरी लाइफ की बात की जाए तो Canon two hundred D mark two best है बैटरी लाइफ में। एंड उसके बाद बात करते हैं दोनों ही कैमरा के फोकसिंग के बारे में। Canon M fifty mark two में फोकसिंग काफ़ी ज़्यादा बेस्ट देखने के लिए मिलती है। Canon M fifty mark two एक मिररलेस कैमरा है, जिसकी वजह से हम वीडियोस वगैरह में फोकसिंग काफ़ी ज़्यादा स्मूथ होती है। And Canon M fifty mark two में हमें आई डिटेक्शन का भी ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, जिससे हम बहुत ही आसानी से फोकसिंग कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं दोनों ही कैमरा के स्क्रीन के बारे में, तो दोनों ही कैमरा में थ्री इंचेस की फुली रोटेट टच स्क्रीन देखने के लिए मिलती है, जिसकी वजह से हम बहुत ही आसानी से किसी भी एंगल से फोटोज और वीडियो शूट कर सकते हैं। एंड टच स्क्रीन होने की वजह से हम बहुत ही आसानी से अपना कैमरा यूज़ कर सकते हैं। And day by day use में ईजी हो जाता है कैमरा यूज़ करना एंड सेटिंग्स वगैरह चेंज करना। एंड दोनों ही कैमरा के कनेक्टिविटी की बात की जाए तो दोनों ही कैमरा में वाईफाई का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है, जिसकी वजह से हम बहुत ही आसानी से फोटोज़ और वीडियोस ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपना मोबाइल फ़ोन में। उसके बाद बात करते हैं दोनों ही कैमरा के लेंस माउंट टाइप के बारे में। Canon two hundred D mark two में हमें ई एफ टाइप माउंट देखने के लिए मिलता है and Canon M fifty mark two में हमें आर एफ टाइप माउंट देखने के लिए मिलता है। अगर आपका बजट कम है एंड आप कम पैसे स्पेंड कर सकते हैं अपने कैमरा में, तो आप Canon two hundred D mark two की तरफ जाइए, because उसमें हमें ई एफ टाइप माउंट देखने के लिए मिलता है, जिसमें हमें काफ़ी लो रेंज में कैमरा के लेंस देखने के लिए मिलते हैं।
And R F type mount में हमें काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव लेंस देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपका बजट कम है तो आप Canon two hundred D mark two की तरफ जा सकते हैं। अब बात करते हैं कौन सा कैमरा बेस्ट है एंड आपको कौन सा कैमरा लेना चाहिए। अगर आप अपने कैमरे से वीडियोग्राफी करना चाहते हैं, व्लॉगिंग वगैरह करना चाहते हैं, आपका मेन पर्पस वीडियोग्राफी है, तो आप Canon M fifty mark two की तरफ जा सकते हैं, बट लेंस काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। एंड अगर आपका बजट कम है एंड आप एक फ़ोटोग्राफी करना चाहते हैं तो आप Canon two hundred D mark two की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि उसकी बैटरी लाइफ भी अच्छी है एंड उसके लेंस भी काफ़ी ज़्यादा लो प्राइस में आते हैं। अगर आपका बजट कम है तो आप Canon two hundred D mark two की तरफ जाइए।
दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए गाइस मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टाटा।